श्रीमते वर्धमानाय नमो नमित विद्विषे यज्ञानांतर्गतं भूत्वा त्रैलोक्यं गोस्पदायते। भव्यात्मा धवला टीका में श्री वीरसेन आचार्य ने द्वादशांग को श्रुत देवी के रूप में भी कहा है। श्रुत देवी यानी सरस्वती की मूर्ति मूर्ति रूप में उन्हें घटित किया है। वही मैं आपको सुनाऊंगी। बहुत सुंदर विषय है, आपको अच्छा लगेगा। बारह अंगंगिज्जा विलिय मल मूढ़ दंसनो तिलया विविह वर चरण भूषा पसियौ सुदेवया सुयरम। ये वीर सेनाचार्य कहते हैं। बारह अंगंगिज्जा, बारह अंग से जिनका शरीर बना हुआ है, बारह अंगों से जो ग्राह्य है, और विलिय मल मूढ़ दंसुन तिलया, बारह अंगों का समूह ही जिनका शरीर है, जो मल अतिचार और मूर्ताओं से रहित सम्यक दर्शन रूपी जिनका उत्तम तिलक है, तिलक सम्यक दर्शन रूपी तिलक, और विविवर चरण भूषा, नाना प्रकार के निर्मल चारित्र जिनके आभूषण हैं, ऐसी भगवती श्रुत देवता सरस्वती माता चिरकाल तक मेरे ऊपर प्रसन्न हो, चिरम पसियौ, चिरकाल तक मेरे ऊपर प्रसन्न रहो। कब तक? जब तक कि केवल ज्ञान न प्रकट हो। पुनः देखिए आप जय धवला में भी बड़ा सुंदर श्लोक है, मैं रोज पढ़ा करती हूँ। अंगंग बज्झ निम्मी, अंगंग बज्झ निम्मी अणाई मध्यंत निम्मलंगाए सुई देवय अम्बाए नमो सया चक्षुमय्याए। इस गाथा को तो मैं प्रतिदिन पढ़ती हूँ। जिनका अंगंग बज्झ निम्मी, जो आदि मध्य और अंत से रहित जिनका शरीर, अनाई मध्यंत निम्मलंगाए, आदि मध्य और अंत से रहित अनादि अनंत जिनका शरीर निर्मल शरीर अंग और अंग बाह्य से निर्मित है, अंग और अंग बाह्य से निर्मित बना हुआ है, ऐसी श्रुत देवता रूपी अम्बा माता, श्रुत देवता माता चक्षुष्मती जागृत चक्षु, ऐसी श्रुत देवी माता, उनके लिए मेरा नमस्कार हो, नमो सया, सदा नमस्कार हो। यही बात जो है प्रतिष्ठा तिलक ग्रंथ में आई है। बारह अंगंगिज्जा दंसन तिलिया चरित्र बत्तारा चौदस पुब्बाहरण अठावे दवाए सुई देवी। प्रतिष्ठा तिलक ग्रंथ में कहा है।
जो बारह अंग से जिसका शरीर निर्मित है, सम्यक दर्शन रूपी तिलक है, चारित्र रूपी वस्त्र हैं जिसके वस्त्र धारण के सरस्वती मूर्ति के आप वस्त्र पहनाते हैं, श्वेत वस्त्र। सरस्वती माता को सफ़ेद वस्त्र पहनाते हैं। और जैन सरस्वती की पहचान है उसके मस्तक पर अरहंत भगवान की प्रतिमा। खड़गासन भी, पद्मासन भी आप हस्तिनापुर में देखें, बहुत जगह विराजमान है, दक्षिण में बहुत उपलब्ध हुई, लाडनू में है। और बहुत मंदिरों में बहुत प्राचीन प्रतिमाएं मैंने सरस्वती की प्रतिमाओं के फोटो मंगवाए थे, बहुत प्राप्त हुए, जिनके मस्तक पर भगवान की प्रतिमा है। ये जैन सरस्वती की पहचान। चौदह पूर्वाहरणा, चौदह पूर्व रूपी जिनके आभरण हैं, ऐसी सरस्वती देवी की स्थापना करनी चाहिए। अब मैं बताऊं आपको कि बारह अंग कैसे उनके शरीर में विभक्त किए। ये प्रतिष्ठा तिलक में बहुत सुंदर स्तोत्र है। मैंने षटखंडागम की सिद्धांत चिंतामणि टीका में भी लिया है और बहुत जगह इसे छपाया है, प्रकाशित किया है। आप प्रतिष्ठा तिलक में देखें। आचार सिर संसूत्र कृतवक्त्रम सुकंठिकाम स्थानेन समवायांग व्याख्या प्रज्ञप्ति दोर्लताम। मैं संक्षेप में ले चलूँ आपको। आचारांग ये सरस्वती देवी का मस्तक है, यानी मस्तक जो है आचारांग से बना है। और सूत्रकृतांग ये मुख है, स्थानांग तीसरा अंग जो है वो कंठ है, और चौथा अंग समवायांग जो है और व्याख्या प्रकृति ये दोनों अंग उनकी दोनों भुजाएं हैं। दोर्लताम वाग्देवताम ज्ञातकथोपास का अध्ययन स्तनीम अंतकृत दस सन्नाभि मनुत्तर सांगतः। ज्ञात कथांग और उपास का अध्ययनांग ये दोनों अंग सरस्वती देवी के स्तन हैं। अंतकृत दशांग ये नाभि है, अनुत्तर दशांग देवी का नितंब है, और प्रश्न व्याकरणांग ये जघन भाग है, और विपाक सूत्रांग और दृष्टिवाद अंग ये दोनों अंग उन सरस्वती देवी के दो पैर हैं। पुनः कहते हैं सुनितम्बाम सुजगनाम प्रश्न व्याकरण श्रुतात् विपाक सूत्र द्रव्याद चरणाम चरणामराम सम्यक तिलकाम पूर्व चतुर्दश विभूषणाम तावत् प्रकीर्ण को दीर्ण चारुपत्रांकुरस्यम। सम्यक तो उनका तिलक है, चौदह पूर्व अलंकार हैं और प्रकीर्णक सुंदर बेल बूटे सदृश उनकी साड़ी में लगे हैं। ऐसी कल्पना करके यहाँ पर द्वादशांग जिनवाणी को सरस्वती देवी के रूप में लिया गया है। आगे वही कहते हैं उसी प्रतिष्ठा तिलक में, सकल युवत सृष्टे रंबचूड़ामणिस्तम तमसी सुगुण पुष्टे धर्म सृष्टे मूलम तमसी च जिनवाणी श्रेष्ठ मुक्तंग मुख्या तदिहितौ पदाब्जम भूरभक्त्या नमामः। बहुत ही सुंदर बात है। वो कहते हैं सकल युवती सृष्टि, इसमें इसके पहले और देखें आप, सकल युवती सृष्टि रम्य चूड़ामणि हे माता, हे सरस्वती माता, संपूर्ण युवतियों की, संपूर्ण नारी सृष्टि में आप चूड़ामणि हैं और संपूर्ण गुणों से आप पुष्ट हैं, धर्म सृष्टि का, धर्म सृष्टि का मूल है। और हे जिनवाणी, श्रेष्ठ मुक्त्यंग मुख्या, आप मुक्ति के लिए प्रमुख कारण हैं। और तदी तो पदाब्जम भूर्भक्त्या नमामा, हे माता, इसीलिए मैं आपके चरण कमलों को नमस्कार करता हूँ। ये आचार्य लोग, मुनि लोग भी नमस्कार करते हैं। एक प्रश्न एक बार आया मेरे सामने कि सरस्वती की मूर्ति को तो हम नमस्कार करेंगे, लेकिन कपड़े पहने को नहीं करेंगे। मैंने कहा कि शास्त्र जो हैं, चाहे ताड़पत्री हो, चाहे छपे हुए हों, वो कपड़े के वेस्टर्न में बंधे हुए हैं, तो आप उनको नमस्कार करते हैं कि नहीं? बोले करते हैं। तो हमने कहा फिर क्या दोष है, आप सोचें। जो शास्त्र में लिखा हुआ है चौदह पूर्वाहरणा, चौदह पूर्व रूपी आभरण वस्त्र और चरित्रवत हरा, चारित्र रूपी वस्त्र है उनका, तो ये जो है आचार्यों ने जो उपमा दी है तो कोई दोष नहीं, उनको समाधान हो गया, बड़े प्रसन्न हुए और वो मुनिराज साधुगण संघ सहित सरस्वती देवी की वंदना करे। तो बात है, आप तो दृष्टि प्रभाव प्रवाहौघ दृष्टि भाव द्रव्य भावाधिदेवताम परब्रह्म पथाम दृप्ताम साधुक्तिम मुक्ति मुक्तिदाम मुक्ति मुक्तिदाम। जो जिनवाणी सरस्वती संपूर्ण पर्यायों को देख लिया, उन सर्वद्रव्य पर्यायों की ये श्रुत देवा देवता अधिष्ठात्री देवी हैं। अर्थात इनके आश्रय से पदार्थों की सर्व अवस्थाओं का ज्ञान, संपूर्ण द्रव्य श्रुत, संपूर्ण गुण पर्यायों को जाना जा सकता है। परम ब्रह्म के मार्ग का अवलोकन करने वाले लोगों के लिए साधुवाद के रहस्य को बतलाने वाली तथा भव्यजनों के लिए भुक्ति और मुक्ति के देने वाली, भुक्ति मुक्ति दोनों को देने वाली है। संसार के समस्त सुख, समस्त वैभव, चक्रवर्ती के वैभव, तीर्थंकर के वैभव, पंचकल्याणक आदि, और नारायण प्रति नारायण के वैभव, तमाम इंद्र आदिकों के वैभव सरस्वती देवी की कृपा प्रसाद से प्राप्त होते हैं। भुक्ति मुक्ति और मुक्ति भी सरस्वती की आराधना, जिनवाणी की आराधना, द्वादशांग की आराधना, जैन शास्त्रों की आराधना, जैन वांग्मय की आराधना से ही हम और आप अपने मोक्ष मार्ग को प्रशस्त कर रहे हैं। आज हम और आप मोक्ष मार्ग को देख रहे हैं, मोक्ष मार्ग में चल रहे हैं। कोई महावृत्ति बनकर, कोई उपचार महावृत्ति बनकर, आरिकाओं के व्रतों को ग्रहण कर, कोई श्रावक श्राविका ग्यारह प्रतिमा तक के ग्रहण व्रतों को ग्रहण कर, कोई अनुवृत्ति बन करके, कोई सम्यक दृष्टि बन करके जो मोक्ष मार्ग में आप लगे हुए हैं। गृहस्थो मोक्ष मार्गस्थो, गृहस्थ भी मोक्ष मार्गी।
दान पूजा आदि करने वाले गृहस्थ, श्रावक, श्रावकाचार के अनुसार पाक्षिक श्रावक भी है, वो भी मोक्ष मार्गी है। तो ये मोक्ष मार्ग आज हमें और आपको केवली नहीं, सुत केवली नहीं, कौन दिखाता? अगर जिनवाणी माता न होती, सरस्वती न होती, तो आज हम और आप मोक्ष मार्ग को नहीं देख सकते थे। ये जिनवाणी माता का प्रसाद, सरस्वती माता का प्रसाद, जिनवाणी की कृपा। और यहाँ द्वादशांग रूप में, अंग और अंगबाह्य के रूप में सरस्वती देवी को बनाया है। तो ये सरस्वती देवी की मूर्ति भी हमारे और आपके लिए पूज्य है। दसों वर्षों से हसनापुर में जम्बूद्वीप स्थल पर हमारे रविंद्र कुमार ब्रह्मचारी जो आज कर्मयोगी रविंद्र कीर्ति महास्वामी हैं, इन्होंने मेरी प्रेरणा से सरस्वती और लक्ष्मी की प्रतिमाओं का जोड़ा बनवाया और हजारों हजारों लोग जो है अपने अपने प्रतिष्ठान के लिए, घरों के लिए, मंदिरों के लिए ले गए हैं। लक्ष्य दीपावली के सायंकाल में उनकी पूजा करने के लिए अपने प्रतिष्ठान में बहुत से लोग गणेश और लक्ष्मी मिट्टी के रखते हैं। जैन परंपरा के अनुसार धातु की निर्मित शुद्ध पवित्र की हुई प्राण प्रतिष्ठा जिनकी हुई है, ऐसी लक्ष्मी और सरस्वती की मूर्ति। लक्ष्मी की मूर्ति के बारे में फिर कभी प्रकाश डालूंगी। प्रतिष्ठा तिलक में और आदि पुराण आदि में अनेक ग्रंथों में उनका भी वर्णन आया है कि भगवान के आजू बाजू में लक्ष्मी और सरस्वती चलती हैं, पद्मा सरस्वती। लक्ष्मी की मूर्ति भी केवल ज्ञान लक्ष्मी की पूजा के रूप में मैंने सन छिहत्तर में एक पूजा बनाई थी दीपावली के दिन करने के लिए। उसे आप रोज़ भी कर सकते हैं, केवल ज्ञान महालक्ष्मी पूजा। केवल ज्ञान महालक्ष्मी के रूप में भी है लक्ष्मी, और लक्ष्मी के रूप में उनके हाथ में कमल आदि, उनके मस्तक पर भी अरहंत भगवान की मूर्ति है। तो बातें हैं लक्ष्मी सरस्वती का जोड़ा भी आप अपने भी प्रतिष्ठान में रखें, घर में रखें, मंदिर में रखें, उनकी पूजा करें, अभिषेक करें, आराधना करें। जम्बूद्वीप स्थल पर हमेशा उनकी आराधना होती है और ख़ास करके जो नवरात्रि आती है, कुछ लोग कह देते हैं नवरात्रि जैन की नहीं है, लेकिन हमें मराठी कथा संग्रह ग्रंथ में, पुस्तक में नवरात्रि व्रत भी उपलब्ध हुआ है, जिसमें ऋषभ देव का पूजा जाप जाप है, ऋषभ देव की पूजा का विधान है। नौ दिन आश्विन शुक्ला एकम से और नवमी तक करने का विधान है नवरात्रि व्रत में। अरहंत देव की, श्री जिनेंद्र देव, श्री ऋषभ देव की पूजा का विधान है। और लिखा है कि भरत चक्रवर्ती ने नौ दिन तक भगवान ऋषभ देव की आराधना करके, जिनेंद्र देव की आराधना करके और दसवें दिन दिग्विजय के लिए प्रस्थान किया था।
उस उपलक्ष्य में ये नवरात्रि व्रत प्रसिद्धि को प्राप्त है, जो भी हो। तो जैन परंपरा के अनुसार भी अभी दस लक्षण पर्व में छोटी सी पुस्तक बना करके और तमाम लोग उस व्रत को ले गए हैं। जैसे नवरात्रि व्रत है, नवदेवता व्रत है, नौ दिन करने का, आश्विन शुक्ला एकम से लेकर के और नौवीं तक नौ देवता व्रत भी है, दो व्रत हैं, शारदा व्रत भी है पूरे सोलह दिन करने का, आश्विन शुक्ला एकम से लेकर के और कार्तिक कृष्णा एकम तक सोलह दिन का शारदा पक्ष व्रत भी है आदि। तो जो भी हो, मेरा कहना यही है कि श्रुतस्कंद यंत्र, आप श्रुतस्कंद यंत्र रखें, मंदिर मंदिर में सबको रखना चाहिए और अपने घर में भी रख सकते हैं श्रुतस्कंद यंत्र। जो आप छोटा सा मंदिर बनाते हैं घर में, श्रुतस्कंद यंत्र रखें, सरस्वती की मूर्ति रखें, लक्ष्मी की मूर्ति रखें, गणधर देव के चरण रखें, उनको रखें, जो भी है, और मंदिर में रखें, मंदिर में पूजा करें। तो सरस्वती देवी की पूजा, सरस्वती लक्ष्मी की पूजा, श्रुतस्कंद यंत्र की पूजा और जिनवाणी की पूजा, अंग अंगवाह की पूजा, द्वादशांग की पूजा, द्वादशांग जिनवाणी का व्रत उनकी पूजा। इसी से हम और आप आत्मा को पवित्र शुद्ध परमात्मा बना सकेंगे। क्योंकि जब तक हम श्रुत ज्ञान को पूर्ण विकसित नहीं कर पाएंगे, श्रुत ज्ञान शुक्ले चाद्य पूर्विदा सूत्र है तत्वार्थ सूत्र में, शुक्ल ध्यान उन्हें ही होगा जो ग्यारह चौदह पूर्व के पाठी हैं। तो हम और आप आज जितना उपलब्ध श्रुत है उसका भी अंश अगर प्राप्त कर लेंगे, दो चार शास्त्रों का ज्ञान प्राप्त कर लेंगे। आज हमारा श्रुत चार अनुयोग में विभक्त है। आदि पुराण में भी चार अनुयोग का वर्णन बहुत सुंदर आया है और रत्नगण श्रावकाचार में आया है और माघनंदी आचार्य विरचित शास्त्र सार समुच्चय में भी आया है चार अनुयोग का वर्णन। मैंने सन छिहत्तर में, सन चौहत्तर पचहत्तर में अनेक विद्वानों की और अनेक श्रावकों की भावना के अनुसार उनकी प्रेरणा से कि ऐसा कोई ग्रंथ हमें छोटा सा दो जिससे कि हम पूरे जैन धर्म के रहस्य को अजैनों को भी बता सकें, तो मैंने जैन भारती नाम से पुस्तक लिखी थी जिसमें चारों अनुयोगों को संक्षेप में सार रूप में लिया है। बहुत ही सुंदर है, सबको प्रिय हुई। उसका इंग्लिश में भी अनुवाद हो चुका है, कन्नड़ में भी शायद हो चुका है और मराठी में, गुजराती में भी हो चुका है, हिंदी में तो बहुत छपी है। तो जैन भारती पुस्तक भी आप ज़रूर पढ़ें, चारों अनुयोगों को। चारों अनुयोगों में विभक्त हमारा द्वादशांग का सार रूप वांग्मय, जैन वांग्मय द्वादशांग का सार, अंग बाह्य, अंग और अंग बाह्य का सार, द्वादशांग और चौदह अंग बाह्य, इनका सार, चार अनुयोग। उन चारों अनुयोगों को हम अच्छी तरह समझें भव्यात्माओं, ये स्वाध्याय सरस्वती की मूर्ति की, जब से मैंने ये प्रतिष्ठा तिलक में इस प्रकार से सरस्वती की मूर्ति का वर्णन पाया, मुझे बहुत आनंद आया और मैंने इसका प्रचार किया कि सरस्वती देवी की मूर्ति पूज्य है। मंदिर मंदिर में आपको सरस्वती की मूर्ति रखना चाहिए। शास्त्रों में लिखा हुआ है, शासन देव देवी की मूर्ति रखना, सरस्वती की मूर्ति। अकृत्रिम चैत्यालयों में भी श्रुत देवी, श्री देवी, अकृत्रिम जिन मंदिरों में प्रत्येक तीर्थंकर की प्रतिमा के, प्रत्येक भगवंतों की प्रतिमा के पास 108 गर्भगृहों में सबके साथ श्री देवी और श्रुत देवी की मूर्ति है, सनत कुमार और सनत कुमार यक्ष की मूर्ति है। ये आप त्रिलोक सार पढ़ें, त्रिलोक प्रणति पढ़ें, जितने भी आकृत्रिम जिन मंदिर हैं सब में ये सरस्वती और लक्ष्मी की मूर्ति विराजमान है। श्री देवी से सर लक्ष्मी देवी को ही कहते हैं, जो भी हो। और सर्वाण और सनत कुमार यक्ष, इनकी प्रतिमाएं अष्टमंगल द्रव्यादि पाए जाते हैं। तो प्रत्येक मंदिरों में शासन देव देवी की मूर्तियाँ और सरस्वती लक्ष्मी की मूर्तियाँ अवश्य होनी चाहिए। आप लोग आगम के परिप्रेक्ष्य में इस रहस्य को समझ करके और इनकी पूजा करके अपने।